हेलो दोस्तों आज मैं रुपल स्टट फारम यूटूब चैनल पे फर्स्ट वुलोग बनाने जा रहा हूं और आज है मेरा बत्डे तो इसी खुशी के मौके पे मैं मेरा फर्स्ट वुलोग बनाने जा रहा हूं और आज अपनी ठार और BMW गाड़ी खड़ी है तो आज जो हमारी हर साल मेरे बत्डे पे मेरे दोस्त मेरे भाई वो मेरा केक बनवाते हैं पर इस साल खुशी के मौके पे तो मेरे जो वाइफ हैं उन्होंने जो केक बनवाया है तो उनका एक ऐसा मानना था उनके खुशी थी कि आप चलोगे साथ में और मैंने जो केक बनवा बनवाई है वो लेने के लिए आप खुद मेरे साथ चलो गये तो मैं उनके लिए उनकी खुशी के लिए और उन्हें वें मेरी खुशी के लिए जो केक बनवाये है उसके लिए हमारे नजदी की City एक हमधर हमें बनवाये अपनार बनच यूटूब बmente पर तो आगे का मैं बाग आपको दिखाता हूं तो दोस्तों हम निकल चुके हैं फर्स्ट व्लोग में आज हमारा बथड़े यह हमारी रूपाल और कले गांटे का पोता और पुखराज का बेटा रूपराज तो आज हम निकल रहे हैं इडर के लिए रवाना हो रहे हमारा फर फर्स्ट व्लोग पसंद आए और आप सबकी कमेंट में बताना कि आज हमारा व्लोग आपको सबको किसा लगेगा तो हम इसी रीते हम इसे हिसाब से आगे व्लोग भी बनाते रहेंगे अल्रेडी यह व्लोग के अंदर हमारा रूपल इस्टर्ड फारम जो ओल इंडिया में गोड़े बेशता है लेते हैं तो रूपल इस्टर्ड फारम आ चुका है आप देख सकते हो यह हमारा फारम और हमारे फारम के पास हो कही हम गुजर रहे हैं अभी इडर जो सीटी है हम एक कारणी ह whites का अबिशी के लिए हम जा रहे है अभी इदर से अरा को वहाँ पे केक का ओडर जो अबरी वाइफ ने दिया है कि तो मरी वाइफ की सा बोलना था कि साथ तुम भी चलो में एक लिए मैं तो मरी दोनों की खुशी के लिए और जा रहे है जश्ट हम पहुचने वाले हैं इडर ग्रेन सिटी जो राजाओ का सहर बोला जाता है इडर वो है आप देख सकते हो वीडियो के अंदर यह फ़र्स्ट व्लॉग के अंदर आप सब बताना कि मैं ऐसे से व्लॉग बनाते जाऊंगा कि गोड़ी लेने जाते गोड़ी लाते समय हर एक उलॉग बनाऊंगा आप सबको जो पसंद आये तो और मैं आप सबका शुक्र गुजारूं कि आपने रूपल इस्टर्ड फारम को अपने जो अभी 31,000 के फेमिली जो पूरी होने आई है आप सबके सपोर्ट के लिए और इतना सारा प्यार देने के लिए मैं तहे दिल से आप सबको थेंक्यू बोलता हूँ आप देख सकते हो यह इडर सिटी है जो राजाओ का शहर बोला जाता है वो है यह इडर और मेरे गाओं का यह तालू का भी है जो हमारे आजबाज़ू जो गाओं का जो तालू का है यह इडर उसकी यह ग्रिन सिटी है और यहाँ पे राजाओ का महल है और इसलिए जो इतियास है यह इडर गाओं का इसलिए इसे बोलने में आता है राजाओ का शहर इसे बोलने में आता है इडर को अब देख सकते हो इडर के अंदर जो ग्रीन सिटी है हमारी आन बान शान इंडिया का तिरंगा और अपनी मात्रो भूमे की शान तिरंगा इडर में लहरा है हमें गर्व है कि हम एक इंडियन है इंडिया से हम अपने ब्लॉंग करते हैं हमें गर्व है हमारे इंडिया के लोगों से हमारे इंडिया की सरकार से और हमारे इंडिया का जो कल्चर है आज हमें उस पे गर्व है और होना चाहिए और जो इंडिया का जो पीछे का जो इतियास है उससे भी हमें पूरा पूरा गर्व है आरिफ कि आर आई एफ मेरा नाम के हमारी वाइफ ने केक बनवाया है तो हम आए आज लेने के लिए मैं फ़र्ष्ट वॉड़ाग के अंदर अब देख सकते हो रूपल स्टर्ड फारम के लिए हम ने इदर लिखवा है रूपल स्टर्ड फारम यूटूब चैनल 30,000 के सब्स्क्राइबर की खुसी में भी और हमारे बाथड़े में भी दोनों के लिए हमने केक साथ में हमने बनवाया था इसलिए आप सब देखो कमेंट करना फर्स्ट व्लॉग के अंदर कि आपको व्लॉग किसा लगा और हमारे केक कैसे लगे यह सब केक हमने तीन केक भी बनवाया है और यह भी केक हमने एक्ष्रा यह हमारी वाइफ ने बनवाया है तो फाइनली दोस्तों हमने ले लिया है हमारे बर्थडे का केक और हम ईडर से रीटन हो रहे हैं और आप देख रहे हो यह रोड के उपर जो गाय खड़ी रहती है तो अभी जो 14 जो दीन होता है तो कच्छी जग्या पर मच्छर बहुत काटते हैं इस हिसाब से यह सब जो गाई है आप तो रोड पे कडी होती है तो बहुत वो भी एक अपने जैसा ही जीव है उनको भी थोड़ा समझे वो भी एक पूर्य का काम है तो फाइनली दोस्तों आप सब पोस्ट करकर यूटूब कमेंट में फेस्बूक पेज पर और इस्टाग्राम आईडी पर जिसमें भी मेरी स्टोरी चड़ाई है वो सब को मैं तहें दील से धन्यवाद करता हूं और यह मेरी फेमिली है तो हम साथ में सब केक काटकर सेलिप्रेट करेंगे तो आप सब की जो आप सब कमेंट कर रहे हैं तो हमें वीडियो में बताना तो जो मैंने जो रूपल स्टाट फाम यूटूब चैनल पर आज जो मैं फ़र्ष्ट बार जो व्लोग बना है तो व्लोग का यह फाइनली लास्ट अपन भाग है और मैं आगे आपको यही बाग में आगे बता रहा अब देख सकते हो यह हमारे बाई है वो जो जो केक है वो बता रहे हैं यह हमारे अच्छे हमारे भी दोस्त है तौसिब भाई यह हमारे लिए केक लेकर आये हैं कि बहुत सी बार आपने इनको वीडियो में भी देखे होंगे रूपल इस्टाट फाम यूट्यूब चैनल पर और अपना जो लोगों जो तीस हेजार के फैमिली पूरी हुई उसकी खुशी में भी केक बनवाया है और हमारे बत्टड़ी फिर भी हमने केक साथ में बनवाय है था उनकी खुशी के लिए ताकि हमारे अब्बू जाने अब देख सकते हो इनको यह सब पसंद नहीं है पर एक खुशी थी हमारे बच्चों की इनके लिए इन्होंने करने दिया है हमारे अब्बू का यह कहना है क्या भी यह करते हो इससे तो अच्छा कोई गरीब की मद तो हम हमारा जो अगले बथड़े होगा हम उसके जरूर हमारे अब्बू जान की बात पर हम गोड करके घरीब बच्चों के मदद करेंगे अम्मा जाने नकाब में आप देख सकते हो आज हम 27 साल के हो गए हमारी पहले साल से लेकर अभी तक की जरनी रही हमारी अम्मा ने बढ़ा करके आज में 27 साल में बैठा हूं तो आज हमारे अम्मी जान हमारे साथ में बस इनकी दुआ से रुपल इस्टाट फारम यूटूब क को और एसे रुपल इस्टाट फारम यूटूब चैनल को प्यार देते रही सब्सक्राइब करें चैनल को सब्सक्राइब करिए और आने